हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ शैंकी और आप दीख रहे हैं शैंकी टैग दोस्तों आज मैं आपको बोल्ट स्ट्रोम एरफोन्स की अन्बॉक्सिंग दिखाने वाला हूँ साथ ही इसके बारे में हम बात करेंगे रिव्यू के बारे में लेकिन उससे पहले अगर आपने मारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको तुरन सब्सक्राइब कर लीजिए और एंड तब वीडियो में बने रही है तो चलिए सबसे पहले देख लेते हैं इसके box को यह इसका box है दोस्तों इसको front से आप देखेंगे bolt strong इसके लिखा हुआ है बैक साइड से अगर आप देखेंगे तो इसमें दिये हुआ है देखें वन यह वारंटी एल शिप्ट कनेक्टर डीप बेस एंड 3D अकॉस्टिक बिल्ट-इन माइक बिल्ट-इन माइक बिल्ट-इन माइक रोफर्स बैक साइड में अगर हम देखेंगे तो इसकी product name दिये हु क्योंकि मुझे और भी आफर लगा के 256 में पड़ा था मंतेंट यह दिया है नेट कंटेंट वन यूनिट कंटेंट इयरफोन वन एक्स्टा इयरबट्स तू नमबर्स इसमें दो एक्स्टा इयरबट्स भी दिये हुए हैं बाकी और कुछ ऐसा खास है नहीं इस बॉक्स के अब स्था इस बॉक्स में और फुछ और अगर भी आप अण बॉक्स में और वारंटी कार्ड मिंजाता है कि वारंटी कार्ड इसमें आपको मिल जाता है बॉक्स में बोल्ट आडियो का इसको साइड में रफ देते हैं अब आते हमारे मेन पैकेज की तरफ जो की है हमारा इयरफॉन कि इसके साथ हमें यह दो एक्ष्ट्रा दो प्यर मिल जाते हैं गयरफॉन के कि इसके लाव इसमें बॉक्स में और कुछ ऊट देख सकते हैं आप कि यह पॉनसको survey कि इसमें इसमें अग्ए झाहरा तो नहीं नहीं है यह राइट रेंट लेफ्ट पीस को दी इसमें दिया हुआ है डिजाइन आप इसकी देखेंगे दोस्तों दी हलकी सी कर्व है इसमें मैं आपको इसका यह रूपर्ट निकाल के बता देता हूं यह देखिए कि यह अलका सही कर्व है तकि इसकी प्रिटिंग अच्छी आ सके और यह काफी अच्छी इसकी फिटिंग भी आती है कानों में क्योंकि मैं इसको एक मेंने से उलडी यूज़ कर रहा हूं तो मैंने इसके यूज़ करके देखाए इसके साथ ही आप इसमें आएंगे तो यह आपको इसमें call receive करने के लिए call cut करने के लिए यह बटन भी इसमें दिया हुआ है इसके पीछे आप देखेंगे तो बोल्ट आडियो का आपको printing इस पर मिल जाता है इसके बाद अगर हम बात करेंगे connector की तो यह शेप में इसका कनेक् cleaning दिया हुआ है जो कि यह को ल्ख प्लेटेट है जोande कि नॉर्मल जो फेडा़ प्लेटेड होते हैं उससे इसमें अच्छा प्तना चाता है शेप आप इसका देखेंगे तो यह प्रापर शेफ है न्गा आई शेफ है तो जैसे मालेजी किसी फोन में अगर नीचे एक कनेक्टर दिया हुआ है और अगर आप उसको ऐसे रखते हैं तो इस कंडिशन में ये काफी अच्छा आपका काम करे गए यहां से तूटे बनी काफी फ्लेक्जिबल है देखिए अगर आप ऐसे अपने फोन को रखते हैं कनेक बड़ी है इसके अलाव आप इसमें देखेंगे तो जो साथ में एक्स्टर इयर बड़्स दिये गए हैं दो तो इनमें एक पेर जो है वो आपको स्मॉल साइज का मिल जाता है आप अपने कान की फिटिंग के साब से इसको चेंज कर सकते हैं जैसे आपको कंफर्टेबल लगा वो आता है वो मीडियम साइज का है तो आपको जो कंफर्टेबल लगया आप उसको इसमें उसे साब से फिट कर सकते हैं साउंड कालिटी की बात करें दोस्तों तो काफी अच्छा मुझे इसका साउंड लगा है इसमें बेस और बाकी क्लेरिटी साउंड की काफी अच्छी है साथी काफी लाउड है इसका साउंड अगर कंपरिजन करें जो मैं परिछले एरफोंस यूज करता था है माई वगेरा कि उनके मुकाबले काफी अच्छी इसकी sound है इसके अलावा अगर हम call की बात करें तो call में भी काफी इसकी voice आती है और अगर इसकी जो खासियत है वो है इसका mic अगर आप इसको normally लगा के रखेंगे तो इसमें आपको बहुत अच्छा इसमें clear sound जो है वो ये catch करता है इसके ल कैच कर लेता है तो दोस्त अगर overall बात करें तो ये एरफुन मुझे काफी अच्छा लगा है काफी अच्छे इसके sound quality है माइक इसका अच्छा है connector बढ़िया है build quality अच्छी है वो भी केवल 299 में अभी जो हो सकता है इसकी price जो है उससाब से ये काफी बढ़िया एक deal होगी तो दोस्तों आप कौनसा इयरफोन अभी यूज़ करते हैं और क्या आप इसे लेना चाते हैं मुझे नीचे comment box में जरूर से comment करके बताईएगा तो दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तुसे लाइक करें शेयर करें और हमारे चैनल को subscribe करें ताकि आने वाले समय में हम आपको और बेच्छे अच्छे वीडियो दिखा सकें